तो और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आपको वेलकम करता हूँ Jrtutorials के चैनल पे। यार भाई, और अब तक तो आप मुझे जान चुके होंगे, मैं हूँ यार गौरव मुंद्रा, जो आपको एसपी एंड ocm सिखाने वाला है। अब यहाँ से बात याद आती है यार, एसपी का लेक्चर जो हमने डाला था उस पर आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है। अब आपको क्या करना है ना यार, मेक श्योर करना है कि आप ocm के लिए भी वैसा ही रिस्पॉन्स हमें दे। अब आप बोलोगे सर ये ocm का कौन सा लेक्चर चल रहा है, तो दोस्तों ये ocm का पहला लेक्चर है जिसमें हम आज हम स्टार्ट करने वाले हैं introduction of commerce and business से। तो यार ocm काफी स्कोरिंग सा सब्जेक्ट है, मेक श्योर आप पूरी वीडियो स्टार्ट टू एंड तक देखिए। और जिसने अब तक लाइक नहीं करा है, share नहीं करा है, subscribe नहीं करा है, तो यार अब तक तो कर दिया होगा। चलो इतना उम्मीद रखता हूँ तुमसे। तो चलो यार अब अपन टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा आएंगे अपने कंटेंट पे, वो भी सिलेबस के, तो जिसमें पहला लेक्चर, हमारा पहला सिलेबस, हमारा पहला लेसन आज का वो है पहला लेक्चर ऑब्वियसली ocm का भी, तो मजा आने वाला है, एक नई शुरुआत एक नए सब्जेक्ट की करते हैं यहाँ पे, जिसमें पहला लेसन है दोस्तों introduction of commerce and business. अब मैं आपको इसके बारे में यहाँ नहीं समझाऊंगा क्योंकि पूरा लेसन ही इस पर डिपेंड करने वाला है, पूरा लेसन में हम एकदम डीपली स्टडी करने वाले हैं। तो आओ पहले अपन स्टार्ट करते हैं, जिसमें पहला ह्यूमन एक्टिविटी। अब एक ह्यूमन कौन सी एक्टिविटी करता है सर, आपने सोचा होगा यार ये कौन सी एक्टिविटी की बात करें, चलो आज उसमें हम देखते हैं। पहले तो ये एक है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक यानी कि आप कुछ अपने नेशन के ओवरऑल डेवलपमेंट में कुछ पार्टिसिपेट कर रहे हो। कैसे पार्टिसिपेट करोगे? पैसे के थ्रू। अब देखो यार नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में पैसे का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। अब जैसे देखो यार ईटिंग, तुम्हें खाने के पैसे मिलते हैं क्या? तुम्हें कुकिंग करने के पैसे मिलते हैं क्या? अब कोई बच्चा बोलेगा सर जो मम्मी हमारे लिए कुक कर रही है और वो हम खाते हैं तो यार उसे हमको पैसे तुम कमा सकते हैं यार। जैसे देखिए सर हमने ना एक पर्सन को अपॉइंट करा है जो हमारे यहाँ कुकिंग करता है। अब देखो वहां पे क्या होता है, पैसे का इन्वॉल्वमेंट होता है, पैसे का इन्वॉल्वमेंट आया यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी, लेकिन पैसे की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है, उसे कहते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब जैसे हमारी मम्मी है यार, वो तो हमें प्यार से खाना खिलाती है और हम उस खाने को खाते हैं, क्या वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है दोस्तों? ये आपको बताना है। इसका आंसर है बिल्कुल सर नहीं सर, क्योंकि वहां पे पैसे की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, वो तो मम्मी का प्यार है जो हमें खाना खिलाती है, ठीक है। अब चलो यार, अब यहाँ पे देखो दोस्तों इकोनॉमिक एक्टिविटी, जिसमें तीन इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है, पहला है बिजनेस, दूसरा है प्रोफेशन, तीसरा है एम्प्लॉयमेंट। अब इसको हम डिटेल में स्टडी करते हैं, आइए यहाँ पे चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं बिजनेस से। अब दोस्तों बिजनेस का मतलब क्या होता है? बिजनेस देखो ना यार, इसमें एक तो मेन आपका होता है, आपने अब तक यही सुना होगा सर प्रॉफिट कमाना, ठीक है, कैसे कमाना आज हम उसको देखने वाले हैं थोड़ी सी डिटेल में। उसके बाद बिजनेस में दो पार्टीज इन्वॉल्व होती है, क्योंकि यार एक बंदा परचेस करेगा तो दूसरा पर्सन सेल करेगा। स्टडी में डिटेल में स्टडी करते हैं, है ना। तो चलो यार यहाँ पे देखो यार प्रोडक्शन, बिजनेस में ना किस चीज का बिजनेस होता है, एक तो प्रोडक्शन भी हो सकता है, उसके बाद मैन्युफैक्चर भी हो सकता है। प्रोडक्शन सर किसका? अब देखो मुझे एक बात बताओ, तुम बिजनेस कर रहे हो तो तुम किसका बिजनेस करोगे? कुछ गुड्स एंड सर्विस तुम अगर सेल कर रहे हो, बेच रहे हो मार्केट में, तो उसका पहले तुम्हें प्रोडक्शन करना पड़ेगा ना, उसको मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा। अब तुमने जैसे यहाँ पे प्रोडक्शन करी, अब उस गुड्स को तुमने समझो कुछ भी प्रोडक्ट आपने बनाया, अब या तो वो फिनिश गुड्स हो गया होगा। फिनिश गुड्स यानी कि एक ऐसा गुड्स जो पूरी तरह मार्केट में बेचने के लिए तैयार है, उसे फिनिश गुड्स कहते हैं। WIP, वर्क इन प्रोग्रेस, यानी कि कुछ ऐसा गुड्स जब तक पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, कंप्लीशन के स्टेज में है और वो जिस दिन कंप्लीट हो जाएगा हम उसे मार्केट में बेचेंगे। अब मार्केट में आप बेचोगे, एक आपकी एक मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, ये बिजनेस है आपका, आपने डायरेक्ट कस्टमर को दे दिया, लेकिन इतना आसान नहीं होता ना यार, आपके पास डायरेक्ट कस्टमर का कॉन्टेक्ट तो होगा नहीं। उसके लिए आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर चाहिए जो पूरे गुड्स को पहुंचाएगा अपने कस्टमर्स तक। आपको आपके गुड्स का एडवर्टाइजिंग करना होगा ना यार, एडवर्टाइजिंग करोगे नहीं, एडवर्टाइजमेंट कभी सुना है टीवी में जो ब्रेक आता है जिसमें हम एड्स कहते हैं, तो बस वही सब, वो सब किस में आता है, वो सब बिजनेस में आता है। चलिए आप बिजनेस को और स्टडी करते हैं डिटेल में, उसके फीचर्स जान के। पहला है इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब यार ये तो इकोनॉमिक एक्टिविटी होगा, हम बिजनेस क्यों करते हैं, पैसे कमाने के लिए, पैसे आए यानी कि क्या हो गया वो इकोनॉमिक एक्टिविटी। उसके बाद है टू पार्टीज, ऑब्वियसली बात है बिजनेस कोई ऐसा तो करेगा नहीं, मैं खुद ही परचेस करता हूँ खुद ही सेल कर लूंगा, बिजनेस हो गई, ऐसा नहीं होता ना। हम एक परचेस, एक पर्सन को प, अगर हम उसे परचेस करें तो दूसरे के लिए क्या होता है, वो सेल होता है। अब तीसरा है प्रॉफिट। बिजनेस आपका तब चलेगा जब आप प्रॉफिट कमाते हो। अगर आप लॉस करोगे तो आप लॉस बेयर कर सकते हो, लेकिन कब तक, आपको प्रॉफिट भी तो कमाना पड़ेगा ना यार। मेन मोटिव क्या होता है बिजनेस का, हमें प्रॉफिट कमाना है। अगर तुम्हें प्रॉफिट नहीं कमाना, कोई बच्चा कह रहा है नहीं सर मैं तो बिजनेस करूंगा लोगों की भलाई के लिए, तो फिर तो तू प्रॉफिट नहीं कमा रहा, तो वो बिजनेस में नहीं आता। वो किस में आता है सर? याद करो हमने एसपी में पढ़ा था, अगर जिसने कि एसपी नहीं लिया उसको मैं बता दूं, वो आता है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में। चलिए अब चलते हैं production of goods and services. अब आप बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस किसका कर रहे हो, गुड्स एंड सर्विसेज का कर रहे हो ना दोस्तों। अब लेकिन वो गुड्स को बनाना भी तो पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया प्रोडक्शन, प्रोडक्शन कैसी हो सकती है, या तो फिनिश गुड्स की, मतलब कि कोई आपका गुड्स था, हमने उसको पूरी तरह से एकदम तैयार ऐसा बना दिया है कि अब उसको कस्टमर यूज कर सकते हैं, उसको कहते हैं फिनिश गुड्स, डब्ल्यू I P, जैसे मैंने आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले ही। उसके बाद है exchange of goods and services. अब देखो ना यार, बिजनेस में एक्सचेंज कैसा होगा, आपको अलग आपको कुछ परचेस करना है तो उसके लिए आपको क्या देना होगा, पैसा। पैसा तो दोगे तभी आपको गुड्स मिलेगा ना। ऐसा तो आप कह नहीं सकते यार मैं तेरा भाई हूं ना, तू मेरा दोस्त है ना यार, मुझे वो गुड्स फ्री में दे दे प्लीज, ऐसा देगा वो तुम्हें, ठीक है। उसके बाद एक कंटिन्यूटी। अब जो बिजनेस है, बिजनेस कैसा ना सिर्फ एक दिन के लिए नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं मैं आज बिजनेस करने का मन हो रहा है मम्मी बस आज मैं बिजनेस करूंगा, ऐसा नहीं होता ना। बिजनेस कैसे एक लंबे समय तक होना चाहिए, तब उसे हम बिजनेस का एक शब्द देते हैं। एक बिजनेस अपने आप एक बहुत बड़ा मीनिंग है, एक बहुत बड़ी दर्जा, एक बहुत बड़ा रिस्पेक्ट मिलता है कि यार वो, वो जो इंसान है बिजनेस कर रहा है, तो ऐसा तो नहीं ना आज मेरा बिजनेस करने का मन है सिर्फ आज के लिए ही मैं बिजनेस करूंगा, ऐसा नहीं होता, कंटिन्यूटी होती है। उसके बाद है दोस्तों अनसर्टन रिटर्न। बिजनेस में आप देखो ना यार, ऐसा नहीं है कि आपने बिजनेस खोल दिया वो बहुत चलेगा, ऐसा भी हो सकता है स्टार्ट के डेज में आपको बहुत सारा लॉस हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है उसके बाद आप इतना पैसे कमाए कि आपने सोचा ना हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आपके स्टार्ट में ही डेज में आपने इतना प्रॉफिट कमा लिया हो, लेकिन यार बस आप लोगों आप तो बहुत हो गया, बहुत कमा लिया, आप तो लॉस भी होगा तो टेंशन नहीं, लेकिन उसके बाद आपको कुछ ऐसा लॉस हुआ कि आप सोच नहीं सकते। तो बिजनेस बिल्कुल भी प्रेडिक्टेबल नहीं होता, वो ये कहना चाहता है। उसके बाद है दोस्तों dealing in goods and services. अब देखो ना यार भाइयों, गुड्स कैसे होते हैं, एक होता है कंज्यूमर गुड्स, वर्ड्स पे ध्यान दो, कंज्यूमर, हम कस्टमर्स ना, कस्टमर को दूसरा वर्ड होता है कंज्यूमर, जो उसको खाने वाला है या उसको इस्तेमाल करने वाला है उसे कहते हैं कंज्यूमर। अब यहाँ पे कंज्यूमर, हम एक कंज्यूमर है, हम क्या करते हैं, चाय को पीते हैं सुबह सुबह रोज, उसके बाद दूध भी खरीदते हैं पीने के लिए, मतलब ऐसे चीज़ें जो हम डेली यूज़ करते हैं, कुछ अपना डेली इस्तेमाल करते हैं, कंज्यूमर्स अपना ध्यान रखने के लिए डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए, उसको कहते हैं कंज्यूमर गुड्स। उसके बाद है कैपिटल गुड्स। अब देखिए यार दोस्तों, यहाँ पे मशीन, प्लांट, फर्नीचर एक्सेट्रा। मुझे एक बात बताओ, अब हम जो मशीन खरीदते हैं, मशीन खरीदते, अब बोलोगे सर हम तो मशीन क्यों खरीदेंगे यार, हम तो छोटे बच्चे हैं। ठीक है, अब समझो आप टीवी खरीदते हो, आप टीवी खरीदा आपने, मतलब आपके पापा ने खरीदा या जो भी, चलो कोई भी बात हो, अब टीवी खरीदा, आप क्या एक्सपेक्ट करते हो टीवी, आज टीवी देख लिया बस बहुत हो गया, एक दिन चलाऊंगा बहुत हो गया, बस नहीं मेरे को टीवी चाहिए ही नहीं, ऐसा तो होगा नहीं ना। हम टीवी सोचते हैं तो हम ये सोचते हैं अब वो लॉन्ग रन में चले, है ना, तो बिजनेस भी कुछ ये कहता है, उसको कहते हैं कैपिटल गुड्स। अब देखो मैंने आपके गुड्स के दो बाइफर्केशन बताए, यहाँ पे हमने बाइफर्केट किया था कंज्यूमर गुड्स को, कैपिटल गुड्स को। कैपिटल गुड्स आप ये समझिए जो लंबे समय तक चलते हैं, कंज्यूमर गुड्स जो शॉर्ट पीरियड के लिए होते हैं। उसके बाद है रिस्क। अब बिजनेस में ऐसा तो है नहीं यार, आप एकदम बस आपने बिजनेस स्टार्ट कर लिया, बहुत सारे पैसे कमाओगे, ऑब्वियसली बिजनेस में रिस्क होता है। आपके कॉम्पिटिटर्स, आज टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ चुकी है, दिन भर दिन टेक्नोलॉजी बदल रही है, तो उस टेक्नोलॉजी से आपको लॉस भी हो सकता है, कितना रिस्क है यार, ठीक है। तो आपको इस चीज का भी ध्यान रखना, ये चीज यहाँ पे कहना चाहता है। उसके बाद है कस्टमर सेटिस्फैक्शन। अब देखो ना यार, हम जब वीडियो डालते हैं हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि यार हमारे जो बच्चे हैं एकदम सेटिस्फाइड हो लेक्चर से, तो बस वैसे ही बिजनेस अगर आपका चलाना है, आपको अच्छा ग्रोथ करना है, तो कैसे करोगे? कस्टमर्स का सेटिस्फैक्शन भी तो चाहिए ना यार। कस्टमर्स आके बोल रहे सर आपकी जो गुड्स है ना बहुत अच्छी है, जैसे ही आप बच्चे हमारे वीडियो पे कमेंट करते हो कि नहीं यार, तुम कमेंट तो करते नहीं, तो हमको भी सेटिस्फाई करो और कमेंट करो कि यार तुम्हें लेक्चर अच्छा लग रहा है। चलो अब तुमने बिजनेस समझा, अब चलते हैं अगले टॉपिक पे। दोस्तों अगला टॉपिक है प्रोफेशन। प्रोफेशन तुमने सुना होगा ना यार कभी, यार कोई कहता है ना सर मैं प्रोफेशनल आदमी हूँ, क्यों कहता है वो प्रोफेशनल? क्योंकि वो क्या होता है, डॉक्टर होता है, लॉयर होता है, सीए होता है, सीएस होता है, या और भी बहुत सारी डिग्रीज होती है, उसको हम प्रोफेशनल कहते हैं। सर उसको ऐसा प्रोफेशनल क्यों कहते हैं? क्योंकि उसके पास हम सबसे अलग सी नॉलेज है और अलग सा स्किल है, उसने उतना चीज को इंप्लीमेंट किया है, उतना उसको सीखा है। अब देखो यार, डॉक्टर का काम हर कोई कर सकता है क्या? नहीं ना। जिसने डॉक्टर की स्टडी करी है, जिसने उसकी पढ़ाई करी है, जिसने उसकी ट्रेनिंग ली है, जिसको डॉक्टर वाला काम आता है, वही कर सकता है। लॉयर हर कोई जाके केस लड़ सकता है, बिल्कुल लड़ सकता है, वो बात अलग होती है, लेकिन क्या वो उतने ही प्रोफेशनलिज्म से लड़ सकता है जो एक लॉयर, एक प्रॉपर लॉयर लड़ सकता है? नहीं ना। उसके बाद एक सीए, एक सीए का काम तो एक सीए कर सकता है। अब जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आपको सीए बनना है तो आपको एक आईसीएआई का मेंबर होना पड़ता है। Same in the case of CS, आपको आईसीएसआई का मेंबर होना पड़ता है, तभी आप एक सीए या फिर एक सीएस कहलाते हो। भले ही आपने एग्जाम क्लियर किया हो, लेकिन आपको आईसीएआई में एक फीस देनी होती है, ठीक है। वो सब बात की बात है, आप अभी छोटे हो लेकिन समझोगे थोड़ा सा। अब लेकिन दोस्तों आओ ना यार, अब बात करते हैं फीचर्स की। आप कहोगे सर आज बहुत घूम रहे हो, ठीक है यार कोई बात नहीं। अब बात करते हैं फीचर्स की। देखिए टोटल सात फीचर्स हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला फीचर है एम।
मतलब देखिए अब एक कोई तो प्रोफेशन है, कोई भी प्रोफेशनल आदमी है, वो क्या सोचेगा यार मैं कौन आया, यार अब मेरे पास डॉक्टर है ना, मैं अगर मैं डॉक्टर हूँ तो मैं नहीं चाहता कि कोई और भी आम आदमी आए और मेरा काम संभाले। ऑब्वियसली कोई डॉक्टर आएगा तो ही वो संभालेगा, तो इसको इतनी टेंशन नहीं होती। अब जैसे यहाँ पे क्वालिफिकेशन, अब देखो ना यार, अगर कोई सी ए सी एस है वो क्वालिफाइड कब होगा, जब वो आई सी ए आई या फिर आई सी एस आई का मेंबर हो, उनने उसका एग्जाम क्लियर किया हो, तभी वो यहाँ पे क्वालिफाइड है एज अ प्रोफेशन बनने का। इतना क्लियर होता है। उसके बाद है फाइनेंशियल रिटर्न। अब देखो अगर कोई डॉक्टर है, कोई लॉयर है, कोई सीए, कोई सीएस है, वो कुछ पैसे कमा रहा है, उसने इनकम कमाई, तो उसको ना उस पर टैक्स भरना पड़ता है। तो यहाँ पे उसकी रिटर्न बात कर रहा है, वो टैक्स किसको भरेगा, गवर्नमेंट को जाके भरेगा, तो उसकी उसको रिटर्न भरनी होती है। उसके बाद है कैपिटल। अब देखो कोई डॉक्टर है, कैपिटल यानी कि क्या, पैसे। एक यहाँ पे जब हम थोड़े से इलेवन ट्वेल्थ में आते हैं उसको पैसा नहीं कहते या मनी नहीं कहते, अजीब सा लगता है ना, उसको कैपिटल कहते हैं। क्योंकि कैपिटल या तो गुड्स के मतलब गुड्स के फॉर्म में भी आ सकता है, जैसे कि आपने कैपिटल के तौर पे फर्नीचर लाया, वही आपने कैपिटल के तौर पे पैसे लाए, तो पैसा एक छोटा सा टर्म है, लेकिन कैपिटल बड़ा सा टर्म है। अब देखिए यहाँ पे कैपिटल, अब जैसे एक डॉक्टर है उसको कैपिटल कितना ही लगेगा, मतलब एक ऑफिस लगेगा है ना, उसका जहाँ पे वो प्रैक्टिस कर सके। आई I mean mean, अब जैसे डॉक्टर है तो उसको एक शायद हॉस्पिटल खोलने में जितना कैपिटल लगता है उतना लग जाए, लेकिन अब बात कीजिए सी एन सी एस की, उसको एक ऑफिस खोलना है, वहाँ पे उसको अपने सर्विस प्रोवाइड करना है, क्योंकि उसके पास एक ऐसा नॉलेज एंड स्किल है, वो लोग उसके पास अपने आप आएंगे, तो उसको कैपिटल की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। अब बात कीजिए रजिस्ट्रेशन एंड मेंबरशिप की। जैसे देखो दोस्तों, मैं इतनी देर से कह रहा हूँ, अगर कोई C A and C S है वो तभी कहलाता है भले ही उसने एग्जाम क्लियर कर ली हो, उसको I C A I and I C S I का मेंबर होना पड़ता है। अब मेंबर कैसे बनोगे, ऑब्वियसली सबसे पहले आपको एग्जाम क्लियर करनी है, और दूसरा है आपको उनकी फीस भी प्रोवाइड करते रहनी है हर महीने या कुछ तो टर्म होता है। अगर आप किसी भी टाइम आपने उनकी फीस प्रोवाइड नहीं करी तो ऐसा हो सकता है कि वो आपको उनके आई सी ए आई के नाम से, मेंबरशिप के नाम से हटा दे, ठीक है। तो कैसा रजिस्ट्रेशन एंड मेंबरशिप आपको मेक श्योर करनी है, आप फीस भरो। आगे की बात है, जब आप सी ए सी एस करोगे तब सब पता चल जाएगा, टेंशन ना लो। उसके बाद है नॉन ट्रांसफरेबिलिटी, वर्ड्स पे ध्यान दीजिएगा। जैसे अभी एक इंसान है, ये क्या है, सी एन सी एस है, ये किसका काम कर रहा है, सी एन सी एस का। अब ये कहता है ये तुम्हारा भाई, अब मेरा एक फ्रेंड है, तुम लोग ये कौन हो, तुम लोग एक ग्रेजुएशन तुमने के पास डिग्री है, लेकिन तुम्हारा भाई क्या है, सी एस है। अब मैं बोलूंगा यार सर सुनो ना, ये मेरा दोस्त है, ये ग्रेजुएट, मैं एक सी एस हूँ, ये सी एस का काम मैं इसको सिखा दूंगा, ये कर लेगा, ऐसे तो अलाउड नहीं है ना यार। सी एस का काम कौन कर सकता है, एक सी एस। सी ए का काम कौन कर सकता है, एक सी ए। अब अब भले ही वो मेरा दोस्त हो, मेरा फ्रेंड हो, भले ही उसको मेरा पूरा काम आता हो, लेकिन जब तक वो एलिजिबल नहीं होता, एलिजिबल कैसे होगा, जब तक उसके पास वो सर्टिफाइड डिग्री नहीं होती तब तक वो ये प्रोफेशन एक्ट नहीं कर सकता। उसके बाद है नेचर ऑफ वर्क। ऑब्वियसली अगर आप डॉक्टर हो तो आपका डॉक्टर वाला काम है, अगर आप सी ए एंड सी एस मतलब फाइनेंस और लॉ लॉ के फील्ड में आप रिलेटेड हो, ठीक है। I hope यार अब तक आपको प्रोफेशन का जो टर्म है थोड़ा सा एक आइडिया मिल चुका है। अब आपके पास जो भी बुक है उसको अच्छे से रीड करो, आपको एक आइडिया अच्छा खासा लग जाएगा। अब चलते हैं हमारे आज के लास्ट टॉपिक पे, और वो है एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट मतलब यार दोस्तों आप सोचोगे सर एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। एम्प्लॉयमेंट यानी कि एक पर्सन किसी और के अंडर काम करता है। अब जैसे अब तुम्हारे फेवरेट सर राहुल सर, कौन है ये राहुल सर, इनके अरे इनके बाल बनाना भूल गया यार मैं, चलो कोई बात नहीं। ये देखिए, ये दोस्तों अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये है हमारे राहुल सर।
और ये जो ना यार, ये आपके अदर फैकल्टी टीचर्स, जो भी आपका फेवरेट सर उनको समझ लो। अब ये जो सर है ये राहुल सर के अंडर काम करते हैं, एकदम क्लियर। राहुल सर हमें क्या देते हैं, उनने हमें जॉब प्रोवाइड करी है, वो हमें क्या देते हैं, वेजेस देते हैं, सैलरी देते हैं, रेम्यूनरेशन देते हैं, कुछ तो पैसा देते ना यार, ठीक है, चलो वो तो बात की बात है। लेकिन अब ये जो राहुल सर है, हम इनके अंडर काम करते हैं ना दोस्तों, ये है हमारे एम्प्लॉयर, इन्हें क्या कहते हैं, एम्प्लॉयर। और ये जो पर्सन है आपका फैकल्टी फेवरेट टीचर, ये कौन है, इसको एम्प्लॉय कहते हैं। अब आप बड़े हो गए चुके, अभी आप छोटे नहीं हो, अब आपको अच्छे वर्ड यूज करना है, ऐसे नहीं करना ये मेरा बॉस है, नहीं ये मेरा एम्प्लॉयर है, मैं इसका एम्प्लॉय हूँ। देखा, इतना ऐसे वर्ड यूज करना है आपको। और ये रिलेशन, ये रिलेशन जो है, ये जो रिलेशनशिप है दो बच्चों का <laughs> मतलब हमारे सर और ये सर का, इसे कहते हैं एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, इतना क्लियर। अब देखो यार दोस्तों, यहाँ पे फीचर्स की बात करते हैं। यहाँ पे पहला जो है एम, इनका एम क्या होगा, एम्प्लॉय का होगा, इसको यहाँ पे अंडर वर्क करना है, यहाँ पे एक हो गया, फर्स्ट फीचर हो गया। उसके बाद है क्वालिफिकेशन। अब मुझे एक बात बताओ, क्वालिफिकेशन कौन डिसाइड करने वाला है, हम तो कोई नहीं होते, जो हमारे एम्प्लॉयर सर है वो डिसाइड करेंगे ना, जो भी बॉस होगा वो डिसाइड करेगा कि उसको कैसा फैकल्टी चाहिए, कैसा टीचर चाहिए, या कुछ भी और रिलेटेड फील्ड हो तो वो डिसाइड करेगा उसको कैसा ऑफिसर चाहिए। तो क्वालिफाई क्वालिफिकेशन जो भी उनकी रिक्वायरमेंट होगी, अगर आप उस रिक्वायरमेंट को मीट करते हो तभी आप वहाँ पे जॉब कर सकते हो। उसके बाद ये देखो यार, यहाँ पे गया मैंने रिटर्न, रिटर्न। अब आप कुछ काम कर रहे हो, आपको उसमें पैसे तो मिलने चाहिए ना, आपको कुछ वेज सैलरी वगैरह कुछ तो होगी, तो बस यहाँ पे उस चीज़ की बात कर रहे हैं। उसके बाद एक कैपिटल। अब यार तुम यहाँ पे क्या हो, तुम एम्प्लॉय हो, है ना, तुम किसी के अंडर वर्क कर रहे हो, तुम्हें कैपिटल की क्या चिंता, तुम्हारी जो भी नीड्स होगी वो कौन कंप्लीट करेगा, एम्प्लॉयर। तुम उसकी टेंशन ना लो, जो भी काम है कैपिटल का वो सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉयर ध्यान रखेगा। तुम्हारा काम क्या है, आना है वहाँ पे, अच्छे से काम करना है, डायरेक्शंस फॉलो करना है जो हमारे एम्प्लॉयर दे रहे, और एक अच्छा सा आपको काम डिलीवर करना है, अपना वर्क से भी इतना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन। अब देखो यार कैसा होता है ना, अब जैसे ये दो पर्सन है, एम्प्लॉयमेंट का रिलेशनशिप है, तो इन दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट बना होगा। कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ना, अगर कोई बच्चे को नहीं पता, कॉन्ट्रैक्ट यानी कि कुछ पेजेस होते हैं बहुत सारे जिसमें लिखा रहता है ड्यूटीज, रोल्स, फंक्शंस, उसमें उनकी सारी चीज़ें डिस्कस की होती है, और जो एम्प्लॉयर होता है, जो एम्प्लॉय होता है, उधर साइन कर देते हैं कि हम जो भी काम करेंगे इस बुक में लिखा है वैसा ही काम करेंगे, इसके अलावा कुछ और काम नहीं करेंगे। अब तुम छोटे बच्चे तो तुम्हें ऐसे समझाता हूँ, इसका बहुत बड़ा टर्म है, टेंशन ना लो। ये जब तुम फाउंडेशन वगैरह की एग्जाम्स होगे ना, पहला लेसन लॉ के अंदर कोई भी किसी भी जाते हो आप, कभी भी जाते हो, ग्रेजुएशन में कुछ भी करते हो, लॉ का सब्जेक्ट पहला लेसन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन करानी होती है, लेकिन इसमें ज़रूरत नहीं होती क्योंकि यार कॉन्ट्रैक्ट है तुम्हारे पास ही रखो, बस वो मेक श्योर करना है जो भी एम्प्लॉय, जो भी एम्प्लॉयर है, आपको, आप लोग जो है ना कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से काम कर रहे हो, बस आपको इतना ध्यान रखना है। उसके बाद दोस्तों लास्ट फीचर, थक गए होंगे ना यार, कोई बात नहीं, लेकिन कोई बच्चा अगर बीच में तो गया, देखा आधे मार्क कमाएंगे तेरे को। उसके बाद है नेचर ऑफ वर्क। अब तुम कौन है डिसाइड करने वाला, ये तो हमारा एम्प्लॉयर है डिसाइड करने वाला। अब समझो जैसे कि एम्प्लॉयर राहुल सर है, अब इनका फील्ड आपको पता ही है टीचिंग का, तो इनको किसकी नीड होगी, टीचर की। तो बस यहाँ पे नेचर ऑफ वर्क क्या है, टीचर। अब हमने शायद यार यहाँ पे एक टॉपिक जो है, एक पॉइंट मिस कर दिया है, वो है नॉन ट्रांसफरेबिलिटी।
नॉन ट्रांसफरेबिलिटी। अब जैसे ये जो फैकल्टी टीचर है, ये है तुम्हारा भाई, मेरा नाम क्या है, गौरव। अब ये है अपने गौरव सर। अब मेरा एक छोटी सी दीदी है, मेरी छोटी तो यार बड़ी दीदी हो गई ऑब्वियसली, मेरी एक दीदी है। अब मैं सर को आके कहता हूँ सर मैं थक चुका हूँ, मेरी जगह मेरी दीदी काम करेगी। सर बोलेंगे यार ये क्या बात हुई, मैंने तो तुझे काम रख, काम पे रखा है ना, तू भले ही तेरी पोजीशन में किसी और को थोड़ी दूंगा अगर उस फील्ड में उतनी एक्सपर्ट नहीं है तो। बस वो यहाँ पे यही चीज़ के बारे में बात करना चाहता। तो देखो यार दोस्तों, आज हमने ocm का फर्स्ट चैप्टर का एक अच्छा खासा स्टार्ट कर दिया है। हमने इकोनॉमिक एक्टिविटी को समझा, हमने नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी को समझा। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के जो तीन पार्ट थे, आई मीन जो इकोनॉमिक एक्टिविटी के सॉरी जो तीन पार्ट थे उसको भी हमने डिटेल में पढ़ा एकदम अच्छे से। आई होप आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो गया है। मेक श्योर आप पूरी वीडियो स्टार्ट टू एंड तक देखिए, वापस देखिए अगर नहीं समझता। और यार अब तक बच्चे ने किसी ने अब तक लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं करा है, देख ले भाई नाराज हो जाऊंगा। और कमेंट भी करना है। और अगर आप एसपी के भी स्टूडेंट हो तो एसपी के भी लेक्चर्स आते हैं, एसपी सब्जेक्ट आपका फेवरेट, और तो बस वहां पे मिलते हैं। और मेरा तो क्या है यार, मैं वापस आपको अगले लेक्चर में यहीं मिलने वाला हूँ, लेकिन मैं इतनी उम्मीद करता हूँ कि आप भी मुझे मिलोगे। चलो फिर यार दोस्तों, इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही, एंड आई होप आपने एंजॉय करा पढ़ाई करते वक्त। चलो फिर चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में।